एक शब्दे रंदीब सुर्जेवालाए उप्योग करयो तो के व्यक्तिगत हित माटे व्यक्तिगत हित करता राजस्तान मोटू छे गईकाल्थी जेस संकेत मली गया हाता ग्राफिकली तोड़ा मुद्दाउसर वात ने समझी लिए जोती राधित्य सिंध्याने सचीन पाइलेट आ सिंध्याना मारगे पाइलेट चाली रहा चे उस पश्ट पने यह देखाए रहे उचे कारण के जोते राधित्य सिंध्या अने सचीन पाइलेट मित्र होवानी पन वात लांबा समय थी आपने सवने ख्याल छे सीम नव बनवा पाइलेट नारा जटा डेप्यूटी सीम बन्या परन्तु टेम जटा पाइलेट नारा थ्या मुख्यमंत्री बन वह तू अने आज यारे ब्याजवार धार्मा परिणाम आभिऊ त्यारे जाबाद सपस्ट ही गयाती कारण के थोड़ा दिलीनी मुलाकाते सचीन पाइलेट अन युवानों नी पसंद की चे अशोगेलोत संगेठन पर पकड़ दरावे चे शामाटे एक विजानी साम सामे आवी गया चे शिती हुद चालियो चे बे वकत सचीन पाइलेट सांसद रहा ने पांच वकत सांसद रहा चे अशोगेलोत पूर्वा मुख्यमंत्री पन चे एक वर धारासभी बने और पांच वकत अशोगेलोत धारासभी बनी चुक्या चे कॉंग्रिस ना वरिश्ट नेता चे अशोगेलोत अनु भवी चे अनी त्यारेज वेजार धर माई वाद सामें आवी ऑति किनु भवना करणे अशोगेलोत ने मुख्यमंत्री राज्यस्तानना बनावा माव्या युवान चेहरान नो इस पश्ट चबी धरावे छे अने केलवाएला अनुभवी नेता छे अशोगयलोत युवानों नी पसंद की सचीन पाइलट छे अने संगठन पर अशोगयलोत ती पकड छे जो आप समझो राज्यस्थान मा जे युवा मद्दारों छे कॉंग्रिस ना युवा कारी करता हो छे तेमा सचीन पाइलट नी एक इमेज एनी छाप खुम मोटी छे वेजार अधार राज्यस्थान नो जेरे परिणाम आवियो जेरे सरकार बनावानी वाद सुधिव पहुंची गयू तो किटलाक अनुभवी नू कहवू अतू किटला के वरिष्ट नेता छे राज्यस्थान माओ तेने बहु बहलो अनुभव छे तो वदू चर्चा करिए और वदू जानवानों प्रयास करिए वरिष्ट पत्रकार प्रदीब शेखावत आपनी सांते राजस्थान ते जुड़ाया चे प्रदीब जी क्या हो रहा ये कल कुछ और बात चल रहे थी कल तो ये बात चल रहे थी कि शायद ऐसा हो सकता है कि पार पांच मांगे रखी है कि खुद के जो साथी है उसको मंत्री बनाना खुद को अध्यक्षपत पे रखना ये सब बात सचीन पाइलेट मान लेंगे लेकिन आज कॉंग्रिस ने कुछ बैतरीन या तो कहो के पार्टी लेवल से कुछ ऐसी कार्यवाही की है कि सचीन पाइ अधिकांज नेताओं ने बात की थी और उन्हाने मनाने का प्रयास किया था लेकिन वहीं दूसरी और जब दस बजे भी हो मिटिंग में नहीं पहुंचे तो उसका टाइम बढ़ा के 11 बजे किया गया तो अब जाके जब दो बजने के टाइम था तब वो मिटिंग का एजन क किया गया उसके बाद में भी जब वो लोग नहीं पहुंचे तो सबसे बड़ा एक एहम फैसला क्योंकि जो पूरी लड़ाई थी वो प्रदेश अध्यक्षपत की थी बड़ी लड़ाई उस प्रदेश अध्यक्षपत पर वर्तवार में जो सिक्षा मत्रे हैं गोविन यूद कॉंग्रेस का देख आपको बता दे कि यूद कॉंग्रेस का जो अध्यक्ष अभी जो है रालिस्थान में जो थे वो मुकेश वाकल लाड़नू से विधायक थे दोर जो सचित पाइलेट गुट में हैं और कल्प से वहीं पे थे और लगातार वो त्वीट के माद्य से अपनी आखें भी दिखाना चाहरे थे गयलोग सरकार को अब आग इनको हटा के एक राजपूत को उनकी जगह लगाया है एक आदिवासी को यूद कॉंग्रेस को लगाया है सेवा दल में लगाया और एक जाट को प्रदेश अध्यक्ष बनाया मतलब पूरा जो जातिकत स पूरू मारादया है बरतपूर के उनको भी एटा दिया है वहीं अशोग गेलोग गुट को अभी भी सचिन पाइलेट गुट की तरफ से आख दिखाते विए जो नया काम किया गया है हो गया है कि एडस यूई के अभी मन्यों पूनिया जो प्रदेश अध्यक्ष हैं उन्होंने इस्तिफा दे दिया है और लगातार यूद कॉंग्रेस से जुड़े वे मुख्य कॉंग्रेस से जुड़े वे ये जवाबी कारवाई उधर से शुरू हो गई है और ये तैब मा अभी तक अपना रुख बना रखा है और उन्होंने अधिकत तोर पे जो सीनियर विधायक है बहुड़नाल चर्मा उनको आगे किया है और वो मीडिया से बातशीत भी बहुड़नाल चर्मा ही कर रहे हैं और वो बार-बार फ्लोर टेस्ट पीमांग कर रहे हैं जी बिल्कुल बिरोचीफ देवशी बारट पर हमारी साथे नियूजरूम थी लाइफ जुड़ाए गया छे देवशी आवे आपनी पासे समझू छे के युवा ब्रिगेड दी वाद कॉंग्रिस मा लामा समय थी थाई जाती राहूल गादी कॉंग्रिस मा संपूर एक्टिव परन्तु हवे गईकाल स्थिती अलग थी देवसी आजे स्थिती अलग चे पाइलेट ने दूर करी देवा माव्या छे आ राजकी स्थिती ने आपकरी ते जो चो राजस्तान मा कॉंग्रिस नी सरकार पर संकट वध्यू चे संकट यथावत चे जी निशित हमना हमना नी वात करा माव्य तो कॉंग्रेस ना त्रण यूआ ब्रिगेट के जेने सेंट्रल नेतरुतुमा खुब महत्तो नुस्थान आपका मावतु होतू साथे साथे राहूल गांधी ना प्रियंका गांधी ना खुब नजीक ना लोको होता अने गांधी परिवार ना पन साथी वधारे नजीक ना लोको मानवा मावता आता साथे कॉंग्रेस ना वफादार के वा मावता ए त्राण लोको छे ए डायरेक अथा इंडैरिकली ले भाज कॉंग्रेस छोड़ी दिदी छे सवाल एक हेमंद विश्वा एक छे बिजा जोती राध्या चे सिंधिया जे मध्या प्रदेश माती छे नवे त्रीजा जे छे एने काडी मुक्वा मावा आचे सचिन पाइलट होए कॉंग्रेस नी अंदर युवा नेतरूत्वनी वाद करवानी वाद चली री छे थोड़ा समय पेलाज जैरे राहूल गांधी है कि जोतु के नवी जरू आज जे छे युवा नेतरूत्वनी साथे सासे अनने युवा नेतरूत्वय आगडावू जोए औने एने ज़ लाए खता साथे साथे एसाथे एक मोटो जनादार हतो जहमकर यूपी नी जहमकर मध्य प्रदेश नी वाद करवा मात तो जो ती राधी ती सिंध्या छे यह त्या मुख्य मंत्री बनावा माट ञाए शे फिल्क यूवा ना बनाविया परन्तु एने योग्य पदा अपनी पर्त बेलुटाँ चाइस सातीन पाइलैक पर राजस्तान नी है युगा पॉटानी नवी पोलिटिकल पाटी बनाव से परन्तु सवाल एचे के नुकसान तो कॉंग्रेस ने था यूचे हवे सवाल एचे के स्थीर सरकार हती कॉंग्रेस नी राजस्तान नी अंदर एस सरकार सामे प्रश्ण कडा था रिया चे हवे गेहलोज जे चे छे जैसे अने जी तो कहली करता हते तो यूची राजनी लेण प्रश्ण कंव्रेस ने चाली रही रही है गॉल देवस्ति निवाद अमारी सत्हे जोड़ा दिय गिया प्रदीप छेखभर जुड़ा रदीब जी सबसे बड़ा सवाल ये है कि कल से जो बात कल से जो बात चल रही थी वो तो आमने सुनी लेकिन आज ये बात सपश्ट हो गई कि अब जो है सचीन पाइलेट कॉंग्रिस के सदस्य भी नहीं रहे वो ना वो ना मुक्हमतिरे रहे ना वो अध्यक्षपन पर अब है तो आज राजस्तान में क्या सतिय कितने विदाईक सचीन पाइलेट के साथ हो सकते हैं पहला वीडियो जो था माने सर की उस होटन का वो जारी किया गया था इसमें एक सचिन पाइलेट खुद भी शामिल थे लेकिन यह जो आकड़ा है यह 20 से ज्यादा 20 से 25 का आकड़ा इसलिए पहुंच सकता है कि अभी भी अशोग गलोत सरकार की जो किड़बंदी या वाड़ा उसको आगे बढ़ा सकते हैं और उसको कर सकते हैं पहली चीज तो यह लेकिन जितने लोग जुड़ेवे हैं वो खुलकर अभी भी सचिन पाइलेट का साथ दे रहे हैं एवन जो बिटी भी पार्टीकल जिस पार्टी ने एक अपना पत्र जारी किया था दोनों जो विधाय आज एक विडियो एक जारी हुआ है कि मुझे पुलिस की द्वारा प्रतारित किया रहा है और मेरी गाड़ी को आगे पीछे जाम किया जा रहा है कि मैं कहीं भी ना जाओं कहीं ना आओं तो उसके ओपर विधाव बनाए जा रहा है सेम यह दबाओ कि रागीति और भी तो वो फ्लो टेस्ट कराएं सचिन पाइलेट गुट के जिते भी विधायक है वो भी एक है और अब बीजेपी भी दवी स्वर में यह सुएकारने लगिए कि हाँ ठीक है अगर आपके पास विधायक है तो फ्लो टेस्ट करवा दें तो कहीं ना कहीं बीजेपी भी चाहने मला चे अशो गैलोत आप आत्रश्य जोई राचो अने आ इटला माते महत्वपून चे कारण के जे स्थिती अत्यार्ना चे राजबवन पहुंचे आने अमां आपने द्रश्य पण देखाड़ा के राजपाल कल राज मिश्रा साथे अशो गैलोते मुलाकात करी फ्लो टेस् शू करवा इच्छे शू लेणे लेवा इच्छे बीजी तरफ आप जो हजू सुधी सचीन पाइलेट तरफ ती कोई चित्रस पष्ट धयू न थी किटला विदायक तेमनी साथे चे इटले के किटला धारसब्यों तेमनी साथे चे जे रिसोर्ट पॉलिटिक्स चाली जे ओ बान करवा मावी रहूचे वाज एक वीडियो पन वीटीपे ना धारसब्य जाहिर केरोचे आखुब महत्व पुन बात छे अन्ने आ तमाम अपडेट्स अमें आपना सुधी पहुंचाडी शू आ तमाम अपडेट्स के राजस्तान मा शू स्तिती उद्भविरे इचैन बात पर करी छे प्रदीप शिखात आपने साथ जोडाईला चे प्रदीप जी अमुलाकात को आप कैसे देख रहा है क्योंकि राजबवन पहुंचे एकलराज मिश्रा के साथ मुलाकात भी किये कितना महत्वपूर मानते इस मुलाकात को पहले ना संतुस्ट है जो उन लोगों को संतुस्ट करना एक पहली प्राजमिकता रहेगी और जो सचिन पाइलेट के साथ जो जुड़ेवे हैं उनमे एक आपको मैं बड़ी चीज बता दू रमेश मीना जो गिधायक है अभी और उनको मंतरीपत से जो हटा दिया है करोली बेल्ट में जो मीना बाहुले बेल्ट में उनकी बहुत अच्छी वहाँ पे चलत है उनके समाज में भी है हाडोती शेतर में वह बहुत अच्छे मीना समाज की जो नेता है उनमें से एक है ये एक कॉंग्रेस के लिए एक नेगटिव पॉइंट हो जाएगा तो राजस्तान में गूजर बहुले एरिया और जो मीना जो एरिया है उसमें एक हाई अलट की बात निकल के आ रही है क्योंकि शायद ऐसी आशंका हैं जता रही है कि उनके समर्टा का अप सड़कों पर आने का या कोई उपद्रव करने की कोई ऐसी हरकत ना करें जिसको लेकर पुलिस ने सावचिती शुरू कर दिये वहीं विश्वेंदर सिंग का मैं आपको बता दू कि विश्वेंदर सिंग भरतपूर के पूरों महराजा है और वहीं विश्वेंदर सिंग है जिनोंने पिछली अशोग गेलोज सरकार जब हार गई थी उसके बाद में PCC चीफ चं हैं और पुरों महराजा हैं उनकी अगर बात करें तो लोग आज भी उनको वही संबान देते हैं तो ये एक नागबार बात हो सकती है कि भरतपूर के महराजा हैं दूसी तब रमेश मीना है और जाट जो ये लगातार यूट कॉंग्रेस के हों चाए नसुए के हों इन तीन को बिठाया है और अशोग गूग्रा जो विधायक है ट्राइबल बैल्ट से उनको इन्होंने यूद कोंग्रेस का अध्यक्स बनाया है समीकरन कुरा बिठाने का प्रयास किया है लेकिन नाराजगी जो है वो अब एक अंदेशा है कि वो अब सड़कों पर समर्थकों के तो संद आज भी सचिन पाइलेट है और उसी का परिणाम है कि लगातार यूद कॉंग्रेस हो एनस यूआई हो वो जितने भी यूवा उनसे जुड़े में है वो लगातार अब उन्होंने स्टीफा देने की स्पेश कर शुरू कर दिया जी कि यूवा अने एक अनुभवी नेता वच्चे निया आबाद छे अवे ए आपने संब्लावी है क्या समग्रमामले भाजपना नेता शाह नवाज हुसेन शुपरतिकर्याद कांग्रिस विनाश काले विप्रित बुद्धी कांग्रिस विनाश की तरफ बढ़ रही है कांग्रिस अपने ही नेताओं को अपमानित करती है कोई भी राहुल गांदी के लिए खतरा ना बन जाए चाहे वो सचिन पाइलट हो या जो तरह जित सिंदिया ये अगर दोनों भी मुखमंतरी बन जाते मत्परदेश वराजिस्तान के तो वो उनका कद्र और उनकी योगता एतनी हो जाती कि वो राहुल गांदी के लिए भविश में खतरा बन जाते इसलिए जगरा अशोक गहलोत और सचिन पाइलट का नहीं है जगरा है कि राहुल जी प्रियंका जी क के सामने कोई टालेंटेड यूवा नेता आगे न बढ़ जाए इसलिए उसके पड़कत रो और इसी योजना की तहद पांस साल मेहनत सचिन पाइलट से कराया था प्रदेश अद्रक्ष बनाया था पांस साल सचिन पाइलट ने दिल्ली का मुँ नहीं देखा पूरी तरह व ना दिया और बार बार सचिन पाइलट को अपमानित करते रहे और अब सिर्फ दिखावे का बहाना कर रहे थे ये कांग्रेस की सोची समझीरन नीती थी ये जादे दिन तक अशोग गहलो तो भी मुखमंतरी नहीं रहेंगे अभी तो उन्होंने उप मुखमंतरी से सचिन प शेखावजी आपने साथे जोड़ायला चे शेखावजी बहुत संक्षिप में आपसे जानना चाहते हैं कि हमने सदन में बार बार ये देखाए कि एक तरफ जोतिरादित्य सिंधिया बैढ़ते थे दूसरी तरफ सचिन पाइलट बैढ़ते थे जब से राहुल गांदी अम जोतिरादित्य सिंधिया रहे हैं ना आप सचिन पाइलट रहे हैं तो अब राहुल गांदी और कॉंग्रेस की ये जो युवा ब्रिगेड का जो एलान था उसकी क्या सिचुएशन हो सकती इन बड़े नेताओं के बड़े युवा नेताओं के जाने से कॉंग्रेस में कभी ये खुद ही नियम बनाते हैं खुद ही तोड़ते हैं क्योंकि पिछले अभी पिछले डेट साल से एक नियम को लेकर बार बार जो आवाज उट रही थी कि एक वक्ती एक पद फचिन पाइलेट जैसे ही लड़ाई पहले दिन से शुरू थी कि मुख्य मंतरी बनाना है फिर लड़ाई उप मुख्य मंतरी पे आके ठमी लेकिन वो खुल कर सामने नहीं आई लेकिन अंदरों में मन्से वो लड़ाई जारी थी चाहे वो विवागों में काम अटकाने की बात हो या किसी भी विग्यापन कोस्टर पे उप मुख्य मंतरी की फोटो नहीं लगाने की बात हो फिर यूद कॉंग्रेस के चुनाओ जो अभी हुए थे यूद कॉंग्रेस के चुनाओ में भी यही मुख्य मंतरी पाले के लड़ाई हुई लगबक डेड़ महीने तक वो चुनाओ का रिजल्ट अटका रहा और फिर लास्ट में मुकेश भाकर जो यूद कॉंग्रेस के अध्याइफ्स बने ये विधायक हैं और ये इसी पाइलेट कोटे से थे और पाइलेट कोट साथ में इन्हों ने पूरा समर्थन दिया उनको अब बात आती है कि यूद का जो है क्योंकि यूद अभी भी लगातार इस्तीफों का जो रहे हैं जो आभ विहान है सचिन पाइलेट को सपोर्ट को लेकर वो कुछ जादा ही अग्रेसिव हो रहा है और अब जो लड़ाई है वो खुल के सामने आरी है लेकिन आपने जो महपून बात कही कि यूद का यूद का जो बविश्यों को लेकर अभी एक बड़ी चीफ जो आरी थी कि बीज कि विधायक को जो है वो इन्होंने यूद कॉंग्रेस का मौका दिया है सावंजेस से बिठाने की प्रयास किये लेकिन युवाओं का जो आक्रोश है वो लगातार सोशिल मीडिया के माध्यम से जो देखने को मिल दा है क्योंकि वो सचिन पाइलेट के फॉलोवर्स हैं और सच कोई नई पार्टी बना रहे हैं ना हम कोई वीजेपी जोइन कर रहे हैं लेकिन अब जो आक्रामक कारवाई कॉंग्रेस की तरफ से हुई अभी जो हम शाहनवाज को सुन रहे थे वो भी ये कह रहे थे कि आपस की फूट जो थी वो खुलकर सामने आ गई और अब उस कि तो वो मांग कर रहे हैं लेकिन क्या वो अपने उन विधायकों को बचा पाएंगे जो अशोग गेलोत के उस बाड़ेबंदी में शामिल हुए हैं वो अभी भी उनके साथ हैं या अशोग गेलोत के पास मौच रहे हैं जी बहुत धनिवाद प्रदीप जी हमारे साथ